नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा कर्मियों का टोटा कैसे आए रिजल्ट। लोक सेवा आयोग में खाली है समीक्षा व सहायक समीक्षा अधिकारी के कई पद। भर्ती परीक्षाओं में भ्रष्टाचार के आरोप के चलते सबके निशाने पर चल रहा प्रदेश का सबसे बड़ा भर्ती संस्थान लोक सेवा आयोग स्टाफ की कमी से जूझ रहा है। आयोग की रीढ़ माने जाने वाले समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारियों के कई पद खाली हैं। यही परीक्षा कराने को लेकर परिणाम जारी करने में अहम भूमिका निभाते हैं। इनकी कमी के चलते आयोग के कई परिणाम अधर में हैं। आयोग में समीक्षा अधिकारी के एक सौ बावन, सहायक समीक्षा अधिकारी के एक सौ सत्ताईस और अनुभाग अधिकारी के 40 व कंप्यूटर सहायक के 24 पद हैं। मौजूदा समय में समीक्षा अधिकारी के 60 व सहायक समीक्षा अधिकारी के लगभग 100 पद खाली हैं। तो इतने बड़े पद लोक सेवा आयोग में खाली हैं। और नीचे लिखा हुआ है कि यह कमी दूर करने के लिए सेवानिवृत्त हो चुके 17 समीक्षा व अनुभाग अधिकारियों को प्रशासन की अनुमति पर संविदा पर रखा गया है। इनसे गोपनीय काम नहीं लिया जाता। और इन दोनों पदों के लिए 2016 में परीक्षा कराई गई थी, लेकिन यह भर्ती पेपर लीक में फंस गई और उसका परिणाम अभी तक नहीं आया। आयोग के सचिव जगदीश का कहना है कि शासन से कर्मचारियों के खाली पदों को भरने की मांग की गई है। उम्मीद है खाली पद जल्द भरे जाएँगे, जिससे काम में सुधार होगा। दोस्तों, चर्चा यह है कि लोक सेवा आयोग ने एक नई भर्ती की मांग की है, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की, और अभी शासन की तरफ से निर्णय नहीं लिया गया है। जिस दिन शासन की तरफ से निर्णय ले लिया जाएगा उसके तुरंत बाद इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद में अगली सूचना भी है लोक सेवा आयोग की। लिखा है, आयोग की भर्तियों पर आज हो सकता है कोई निर्णय। लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षाओं के संबंध में सोमवार को कुछ अहम निर्णय होने की संभावना है। इसकी दो वजह हैं। अव्वल यह कि पेपर लीक प्रकरण के बाद आयोग के सचिव जगदीश लख-, लखनऊ में मुख्य सचिव से मुलाकात कर लौटे हैं। इनको बुलाया गया था, जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव हैं, उनकी आ, सरकार के प्रतिनिधि से मुलाकात हुई है, मुख्य सचिव से मुलाकात हुई है। उसके बाद में ये कोई घोषणा कर सकते हैं। और नीचे लिखा, परीक्षा नियंत्रक का प्रभार मिलने के बाद भर्ती परीक्षाओं को लेकर कुछ निर्णय होने की संभावना जताई जा रही है। भर्ती के संबंध में कोई भी निर्णय बगैर परीक्षा नियंत्रक के संभव नहीं है। यही वजह है कि संयुक्त सचिव को प्रभार सौंपा गया है। आयोग सूत्रों का कहना है कि अभी तक आयोग में कोई बैठक निर्धारित नहीं है। सचिव ने शुक्रवार को मुख्य सचिव से मुलाकात की थी और शनिवार और रविवार को छुट्टी थी। दो दिन की छुट्टी के बाद आयोग सोमवार को खुला रहेगा। पेपर लीक प्रकरण के बाद आयोग ने पिछले माह घोषित इस वर्ष की द्वितीय छमाही के परीक्षा कैलेंडर में शामिल सभी परीक्षाओं को स्थगित कर दिया था। नए परीक्षा कैलेंडर को लेकर के भी घोषणा करनी है और पीसीएस मुख्य परीक्षा 2017 इसके बारे में भी। अगली सूचना है LT GRADE शिक्षक भर्ती की। लिखा है, आज क्रमिक अनशन करेंगे अभ्यर्थी।
आयोग ने रिजल्ट का 11 जून से वेरिफिकेशन कराने का निर्णय लिया था, लेकिन छात्र संतुष्ट नहीं है। एलटी ग्रेड शिक्षक रिजल्ट निकलवाने को लेकर सोमवार को प्रतियोगी छात्र क्रमिक अनशन करेंगे। एलटी समर्थक मोर्चा के प्रतिनिधि अनिल उपाध्याय का कहना है कि एलटी के बचे हुए विषयों के वेरिफिकेशन में किसी प्रकार का अवरोध नहीं होना चाहिए। वेरिफिकेशन के बाद में एलटी के चयनित अभ्यर्थी डीएम ऑफिस प्रयागराज पर अनशन करेंगे, जिससे बचे हुए आठ विषयों के रिजल्ट जारी किए जा सकें, ये जल्दी आ सकें। तो दोस्तों, विद्यार्थियों की मांग है कि जल्दी से जल्दी LT GRADE शिक्षक भर्ती पर निर्णय लिया जाए और जो बचे हुए जो परिणाम है उनको जारी किया जाए। इसके बाद में अगली सूचना है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष पद की रेस में सबसे आगे प्रभात कुमार, जो बेसिक शिक्षा के अपर सचिव थे। प्रभात कुमार जो अभी हाल ही में रिटायर हुए हैं, उनके बारे में ये सूचना है। लिखा है कि बेसिक शिक्षा के अपर मुख्य सचिव ने किया है आवेदन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को जल्द नया अध्यक्ष मिल जाएगा। पेपर लीक मामला सामने आने के बाद प्रदेश सरकार आयोग की ओवरहॉलिंग करने की तैयारी में है। इसी बीच बेसिक शिक्षा के अपर मुख्य सचिव प्रभात कुमार ने आयोग के अध्यक्ष पद के लिए आवेदन कर दिया है। प्रदेश में अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षाओं में प्रमुख भूमिका निभाने वाले आईएएस प्रभात कुमार इसी साल सेवानिवृत्त होने वाले हैं। अपुष्ट सूत्रों के मुताबिक तेज तर्रार छवि के प्रभात कुमार आयोग के अध्यक्ष पद की दौड़ में सबसे आगे चल रहे हैं। तो इनका जो कार्यकाल है डॉक्टर अनिरुद्ध कुमार का, ये जुलाई में खत्म हो जाएगा। उसके बाद में लोक सेवा आयोग में नए अध्यक्ष की तैनाती हो जाएगी। इसके बाद में अब माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग की जो बोर्ड की जो परीक्षाएँ होती हैं टीजीटी और पीजीटी, उसमें भी सुधार हो रहा है। लिखा है एक जुलाई से ऑनलाइन होगा शिक्षकों के खाली पदों का ब्यौरा। जो नई भर्ती आती थी उसकी अधियाचन में कई प्रकार की गड़बड़ियाँ हो जाती थी, तो उसी के लिए सुधार किया जा रहा है। अब एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया गया है, उसमें सभी डीआईओएस जो खाली पद हैं जिले के वो उसमें बताएंगे। लिखा है देश भर के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में प्रिंसिपल, प्रवक्ता व सहायक अध्यापकों के खाली पदों का ब्यौरा एक जुलाई से ऑनलाइन ही लिया जाएगा। इसके लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज ने ऑनलाइन अधियाचन पोर्टल तैयार किया है। इस पोर्टल पर जिला विद्यालय निरीक्षक के निर्देश पर संस्था के प्रिंसिपल शिक्षकों के खाली पदों का विषयवार ब्यौरा अपलोड करेंगे। इस संबंध में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने सभी डीआईओएस को निर्देश जारी कर दिए हैं। तो जैसे ही ये पोर्टल तैयार हो जाएगा उसके बाद में टीजीटी और पीजीटी की जो भर्तियां हैं उनमें रफ्तार आएगी। और अभी कुछ दिन पहले समाचार पत्र में आया था कि टीजीटी और पीजीटी में लगभग बीस हज़ार पद खाली हैं। लास्ट में एक और सूचना है R O A R O दो हज़ार सोलह की। इसमें लिखा हुआ कि R O A R O दो हज़ार सोलह में नहीं मिला पेपर लीक। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2016 में जांच एजेंसी को पेपर लीक नहीं मिला है। तीन वर्ष बाद सीबीसीआईडी ने फाइनल रिपोर्ट लगा दी है। LT GRADE शिक्षक भर्ती पेपर लीक मामले में बवाल के दौरान यूपीपीएससी को यह अहम हथियार मिला है। कहा जा रहा है कि आयोग को बदनाम करने वालों व शिकायतकर्ताओं पर कार्रवाई हो।
2016 में ये परीक्षा हुई थी R O A R O की तीन सौ इकसठ पदों के लिए और इसमें ऐसी चर्चा थी कि इसका पेपर लीक हो गया था। उसके लिए सीबीसीआईडी जांच करवाई गई थी और उसने एक क्लोजर रिपोर्ट लगा दी है। सीबीसीआईडी ने कहा कि हमारे पास कोई ठोस सबूत अभी तक नहीं मिला है। अब यहाँ पर लिखा है कि अब जल्द रिजल्ट आने के संकेत। यूपीपीएससी के सचिव जगदीश ने बताया कि सीबीसीआईडी की फाइनल रिपोर्ट के बाद ये स्पष्ट हो गया है कि पेपर लीक नहीं हुआ था। नए परीक्षा नियंत्रक की तैनाती के बाद प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम जारी होने की उम्मीद है। वहीं आयोग इस बात से आहत दिखा कि तीन वर्ष तक उसे निरंतर बदनाम किया गया। शिकायतकर्ताओं पर कार्रवाई की जरूरत है ताकि ऐसे अनर्गल आरोप न लगाए जा सके। ऐसा नहीं है, बदनामी की बात नहीं है। आयोग के आयोग खुद जानता है और पूरा प्रयागराज, पूरा उत्तर प्रदेश जानता है कि पिछले दिनों से लोक सेवा आयोग में क्या हो रहा है। और R O A R O के पेपर की बात, तो अगर सबूत नहीं मिला है तो इसका मतलब ये नहीं कि पेपर आउट नहीं हुआ था। R O A R O का पेपर आउट हुआ था। मैं अपने चैनल के माध्यम से ये बात बता रहा हूँ कि लोक सेवा आयोग की जो ये परीक्षा हुई थी उसका जो पेपर है लग काफ़ी समय पहले ही आउट हो गया था। अब सीबीसीआईडी ने किस तरीके से क्लीन चिट लगाई है ये एक अलग बात है। उसके बाद में एक करंट का क्वेश्चन है, ये किसी भी परीक्षा में पूछा जा सकता है, इसको देख लीजिए। ये है राफेल नडाल। लिखा है विश्व नंबर दो नडाल ने पंद्रह वर्षों में बारहवीं बार जीता फ्रेंच ओपन का खिताब और इन्होंने डोमिनिक थीम को पुरुष सिंगल्स में हरा दिया है और ये खिताब बारहवीं बार जीत लिया है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन मित्रों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।